ओम शांति। प्रकृति जीत और कर्मेंद्रिय जीत। बहुत सुंदर प्रोग्राम पंद्रह दिन के लिए आप सबके पास आ रहा है। हम सभी योगियों की, साधकों की एक बहुत ही सुंदर ये लक्ष्य की बात है कि हमें कर्मेंद्रिय जीत भी बनना है और फिर प्रकृति पति, प्रकृति जीत भी बनना है। केवल शिव बाबा के बच्चे ही ऐसा योग करते हैं जो प्रकृति को जीत लेते हैं। बाकी संसार में कोई और योग ऐसा नहीं है। प्रकृति को जीत लेने के कई अर्थ होते हैं। ये जो देह है हमारी प्रकृति, इसका किसी भी तरह का आकर्षण हमें न रहे। देह की व्याधियों की पीड़ाओं का इफ़ेक्ट हमारे ऊपर न रहे और हम एक सेकंड में देह से न्यारे हो जाएँ। एक सेकंड लगे हमें देह में मैं आत्मा अवतरित हुई हूँ और दूसरे ही सेकंड हम अभ्यास करना चाहें तो मैं आत्मा इससे अलग और चली गई अपने धाम, या इससे अलग हो गई, दोनों अलग हैं। मैं भ्रकुटी की कुटिया में विराजमान हूँ। ये बिल्कुल सहज और स्पष्ट अनुभूति होती रहे। इससे बिल्कुल जुड़ जाता है क्लोजली कर्मेंद्रिय जीत स्थिति, क्योंकि जैसे जैसे हम देहभान से न्यारे होने लगते हैं, हमारी कर्मेंद्रियाँ शिथिल और शीतल होने लगती हैं। कर्मेंद्रियों का जो आकर्षण है वो समाप्त होने लगता है। इसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी होता है कि हमें आत्मिक सुख, आत्मिक संतोष, आत्मिक शांति, परम आनंद, आत्मिक रस इतना ज़्यादा मिलता है कि कर्मेंद्रियों का रस बहुत छोटा प्रतीत होता है। उसकी ओर आत्मा आकर्षित नहीं होती, उसके रस में लिप्त नहीं हो जाती है। हमें ध्यान भी देना है विशेष करके इच्छाओं पर। जीभ का रस जो बहुत बड़ी चीज है, स्वाद इंद्रिय को जीत लेना। कहीं ऐसा तो नहीं खान पान में हमारी आसक्तियाँ बहुत हैं। और दूसरा मैं आज ध्यान दिलाऊँगा, कानों का रस, व्यर्थ सुनने में हमारी रुचि बहुत है। और तीसरा है आँखों का रस, न केवल क्रिमिनल, न केवल देहधारियों की ओर, लेकिन व्हाट्सएप नेट पे बहुत ऐसी वैसी चीज़ें देखते रहना, उनमें रस लग जाना, फिल्म देखने का रस लग जाना, इससे योग का रस पूरी तरह समाप्त हो जाएगा। तो एक ओर हमें योग का रस लेना है, दूसरी ओर ये संसार के रस हैं, चॉइस हमारी है, हम क्या चुनेंगे।
किस चीज़ को हम ज़्यादा महत्व देंगे? हमें ईश्वरीय रस चाहिए जो केवल एक बार मिलता है, और जिसने ये रस भरपूर चख लिया, जन्म जन्म वो सभी रसों से भरपूर रहेंगे। और दूसरी तरफ है ये कर्मेंद्रियों का अल्पकालीन रस जो उनका भोग करने के बाद बढ़ता ही जाता है। कई लोग ये कहने लगे, कई आचार्यों ने कह दिया, जो इच्छा उसका भोग करो, इच्छा समाप्त हो जाएगी। कैसे कम बुद्धि के लोग थे वो, जिन्होंने ऐसा गलत सिद्धांत समाज में प्रस्तुत किया। निश्चित रूप से वो स्वयं भी पवित्र नहीं रहे होंगे। ये भोग तो जितने भोगे जाते हैं उतने बढ़ते जाते हैं। कोई कहे मुझे जलेबी खाने की इच्छा हो रही है, खा लूं, बस सदा के लिए तृप्त हो जाऊंगा, दस की बजाय बीस खा लूं, नहीं होगी तृप्ति। दो दिन के बाद ही फिर वो इच्छा जागृत हो जाएगी, फिर वो स्वाद हमें खींचने लगेगा। इसलिए हमें इन तीनों चीज़ों पर बहुत ध्यान देना है। कानों से यदि हम व्यर्थ सुनते रहेंगे तो योगी कदापि नहीं बन पाएंगे। हमें प्रकृति जीत भी बनना है, देह के आकर्षण से मुक्त, अपने देह के आकर्षण से मुक्त, अपनी देह को सजाने संवारने से भी थोड़ा मुक्त। ठीक ठीक तो हमें रहना है, पर ये नहीं हमारा लंबा समय इसी में जाता रहे तो हम प्रकृति पति बन जाएंगे और इससे बहुत आनंद हमें होगा। प्रकृति जब संहार करेगी तब हमारा सम्मान करेगी, जब वो सबको नष्ट करेगी तब वो हमें सुरक्षित करेगी। तो दोनों चीज़ों पर न केवल पंद्रह दिन बल्कि लंबा समय बहुत ध्यान देंगे तो ये स्थिति नेचुरल और सर्वश्रेष्ठ बन जाएगी। ओम शांति।